आज है 15 अप्रैल। आज हम बात करेंगे जितने भी current affairs के प्रश्न बनते हैं उनसे जुड़ी हर एक बात, उनसे जुड़ा हर एक मुद्दा जो आपके पेपर में अति महत्वपूर्ण है। बस आपको ध्यान से सुनना है, हर एक बात नोट करनी है जिससे आप आसानी से उन्हें बाद में रिवाइज कर सकें। आप वीडियो को रोककर भी उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, जुड़े रहिए पढ़ाई के सर्वोत्तम स्तर से, जिसमें आपको रोजाना current affairs की क्लास और अन्य विशेष विषयों की क्लास निःशुल्क मिलेगी। इस वीडियो में जितने भी current affairs के प्रश्न मैं आपको बताऊंगा उन्हें आप नोट करें। उन प्रश्नों से संबंधित जितने भी फैक्ट बनते हैं हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो की pdf फ़ाइल पाने के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। ध्यान रहे, pdf फ़ाइल सिर्फ आपको टेलीग्राम ग्रुप पर ही मिलेगी। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। प्रत्येक वीडियो में हम दे, एक देश और एक राज्य की बात करेंगे, उनकी एक अलग से टेबल बनानी है, आपको याद करना है और अगली वीडियो में कमेंट में उन्हें लिखना है। आज की हमारी इस वीडियो का 200 लाइक्स का टारगेट है, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं 24G STUDY official. बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। राष्ट्रीय सुरक्षा मातृत्व दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है, तो आपको इसका आंसर बताना है। राष्ट्रीय सुरक्षा मातृत्व दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है 11 अप्रैल को। 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षा मातृत्व दिवस मनाया जाता है। भारत में मातृ मृत्यु दर के चिंताजनक स्तर और ग्रामीण क्षेत्रों में सुरक्षित प्रसव को लेकर जागरूकता की कमी के मद्देनज़र हर साल 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया जाता है। 11 अप्रैल का उद्देश्य है गर्भवती और महिलाओं, गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए समुचित स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिहाज से जागरूकता पैदा करना है। कस्तूरबा गांधी की जयंती पर भारत सरकार ने 2003 में 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाने की घोषणा की थी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। केंद्र सरकार ने किस राज्य के साथ मिलकर Aarogya Setu interactive voice response system शुरू किया है? केंद्र सरकार ने तमिलनाडु के साथ मिलकर ये इंटरैक्टिव रिस्पॉन्स सिस्टम शुरू किया है। तमिलनाडु सरकार ने तमिलनाडु में Aarogya Setu interactive voice response system की शुरुआत की है। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने गुरुवार को बताया कि भारत सरकार ने तमिलनाडु सरकार के साथ एक पहल शुरू की है, जिसके तहत सहायता, स्वास्थ्य देखभाल और मार्गदर्शन के सभी विकल्प उपलब्ध करवाए जाएंगे। बात करें रविशंकर प्रसाद की, तो वर्तमान में ये कानून केंद्रीय कानून मंत्री है रविशंकर प्रसाद। इन्होंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के तहत आज भारत सरकार और तमिलनाडु ने आरोग्य सेतु IVRS ने एक अभियान शुरू किया है, एक मिस्ड कॉल देने पर एक्टिव हो जाएगा। तो वर्तमान में बात करें केंद्रीय कानून मंत्री है रविशंकर प्रसाद। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं।
ओपेक जो पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन है, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है ओपेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है। ओपेक का मुख्यालय है वियना में। वियना में है तो वियना की बात करें तो वियना है ऑस्ट्रिया में। विशेष विवरण की बात करें तो पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन ओपेक है। पूरा नाम है इसका organisation of the petroleum exporting countries. दुनिया के जिन देशों से तेल निकलता है उन देशों ने मिलकर इस संगठन को बनाया। इस देश, इस संगठन में कुल चौदह देश है। 2018-19 में कतर बाहर हो गए। ओपेक का मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है। कतर के अलावा देश है इनके Saudi Arab, Algeria, Iran, Iraq, Kuwait, Angola, संयुक्त अरब अमीरात, Nigeria, Libya, Venezuela, Gabon, Guinea, Congo. OPEC की स्थापना हुई थी 1960 में। ओपेक के अस्तित्व में आने के बाद जिनेवा में पाँच वर्षों तक इसका मुख्यालय रहा। जिनेवा की बात करें तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। 1965 में इसका मुख्यालय वियना में स्थान स्थानांतरित कर दिया। वियना की बात करें तो वियना है ऑस्ट्रिया में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो विश्व बैंक ने दक्षिण एशिया आर्थिक फोकस रिपोर्ट जारी की, जिसमें भारत की विकास दर 2020 में 1.5 से 2.8 प्रतिशत तक होगी। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है, ये आपको बताना है। वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो विश्व बैंक का मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में। वाशिंगटन डीसी है अमेरिका में। विश्व बैंक का मुख्य उद्देश्य है सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना है। विश्व बैंक समूह पाँच अंतर राष्ट्रीय संगठनों का एक ऐसा समूह है जो सदस्य देशों को वित्त एवं वित्तीय सलाह देता है। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है, जो कि अमेरिका में है। बात करें अमेरिका की तो ये है अमेरिका। अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी। अमेरिका के प्रेजेंट टाइम में गवर्नर, प्रेजेंट टाइम में चीफ मिनिस्टर, अमेरिका के प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रपति है डोनाल्ड ट्रंप। विश्व बैंक की स्थापना 1945 में हुई थी। विश्व बैंक का मोटो है working for a world free of poverty. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से किसे टाटा पावर का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? निम्न में से किसा किसे टाटा पावर का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो आपको ये बताना है इसका आंसर, टाटा पावर का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है शार्दुल ठाकुर को। पावर इंडिया की प्रमुख पावर यूटिलिटी ने भारतीय क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज शार्दुल ठाकुर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। हाल ही में औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा कर दिया है। यह किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। तो ये जो है ये है महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र सरकार ने गुरुवार को औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा कर दिया है। ये छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा महाराष्ट्र में है, तो ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी। महाराष्ट्र में लोकसभा की सीटें हैं अड़तालीस।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। आप हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट्स को फॉलो कर सकते हैं। हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट्स है two four G study official. Telegram group को भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम ग्रुप है two four G study official के नाम से। नैनो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी 2020 पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो आपको इसका आंसर बताना है, ये कहाँ आयोजित किया गया? कोलकाता में आयोजित किया गया है। वर्तमान में कोलकाता कैपिटल है पश्चिम बंगाल की, तो ये है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता, मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, राज्यपाल जगदीप धनखड़। पश्चिम बंगाल में लोकसभा की कुल सीटें हैं बयालीस। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। हाउसिंग सोसाइटी, होटल और अस्पतालों के दरवाजे पर डीजल की डिलीवरी के लिए फ्यूल हम सफ़र के नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, किसने किया है? तो ये मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है आपको ये बताना है इसका आंसर। तो इसका राइट आंसर है संतोष गंगवार। संतोष गंगवार ने ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। वर्तमान में संतोष गंगवार जो है वो वित्त राज्य मंत्री है, इससे पूर्व वे कपड़ा राज्य मंत्री थे। रक्षा खुफिया एजेंसी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया? अगला क्वेश्चन आपका, रक्षा खुफिया एजेंसी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया है? तो इसका राइट आंसर है जीत सिंह ढिल्लो को रक्षा खुफिया एजेंसी का महानिदेशक नियुक्त किया है। निम्न में से किसे आंध्र सरकार की भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आपको बताना है निम्न में से किसे आंध्र सरकार की भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन के लिए ब्रांड एम्बेसडर रूप में नियुक्त किया है? तो आपको बताना है इसका आंसर ये है पीवी सिंधु। अमिताभ बच्चन की बात करें तो ट्विटर अभियान के लिए इनको बनाया गया था। पीवी सिंधु की बात करें तो ये आंध्र सरकार की भ्रष्टाचार निरोधी हेल्पलाइन के लिए ब्रांड एम्बेसडर है। और शार्दुल ठाकुर की बात करें तो ये है, अभी पिछले क्वेश्चन में आया था शार्दुल ठाकुर, इसको टाटा पावर का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। मशहूर कॉमेडियन टिम ब्रुक टेलर का निधन हो गया, ये किस देश से थे? तो इसका आंसर बताना है। मशहूर कॉमेडियन टिम ब्रुक टेलर का निधन हो गया है, ये थे ब्रिटेन से। ब्रिटेन के मशहूर कॉमेडियन टिम ब्रुक टेलर का तेरह अप्रैल को निधन हो गया है। ये उन्यासी वर्ष के थे। उनकी मौत कोरोना वायरस के संक्रमण से हुई है। तो ब्रुक गुडीज नामक मशहूर हास्य कलाकारों की तिकड़ी का हिस्सा थे। ये ब्रिटेन से थे, तो ये है ब्रिटेन। ब्रिटेन की राजधानी लंदन है। ब्रिटेन की प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन। इंग्लैंड की संसद का नाम है पार्लियामेंट।